Welcome friends, आप सभी का स्वागत है Atomy Team Warrior India में। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे eight steps success in Atomy. जैसा कि आप सभी को पता है कि Atomy इंडिया में लॉन्च हो चुकी है 11 नवंबर 2020 को, और Atomy इंडिया में काफ़ी लोग सक्सेसफुल हो चुके हैं। और Team Warrior की तरफ से और मैं अपनी टीम की तरफ से डायमंड मास्टर क्वालिफाई कर चुका हूँ तीन दिन के अंदर, फर्स्ट थ्री डेज़ के अंदर, और हमारी पूरी टीम की सपोर्ट की और हमारी टीम में काफ़ी सक्सेस स्टोरी क्रिएट हो चुकी है और ये सभी को मालूम है। और डेफिनेटली जो लोग नए हैं आज इस चैनल के ऊपर, तो रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर अभी तक आपने दुनिया का सबसे जो बेहतरीन प्लेटफॉर्म है Atomy, ग्लोबल Atomy, अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो फ्रेंड्स आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। Myself Inder Rathore, Atomy India diamond master from Delhi, और आप लोग ज्वाइन कर सकते हो, कॉल कर सकते हो मेरे को, व्हाट्सअप कर सकते हो। डेफिनेटली आपको Team Warrior एजुकेशन सिस्टम का पूरा सपोर्ट मिलेगा ग्लोबली। ओके, और हम यहाँ पे मिल के काम करेंगे और कोशिश करेंगे कि जितना जल्दी आपकी सक्सेस स्टोरी क्रिएट हो सके, जैसा कि हमारे टीम में काफ़ी सक्सेस स्टोरी क्रिएट हो चुकी है डेफिनेटली। और Atomy पॉइंट ऑफ व्यू आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। डेफिनेटली यहाँ पे हम एक विजन को लेकर के चल रहे हैं और आपका और हमारा पूरी टीम का विजन को लेकर के काम कर रहे हैं, और सारा का सारा विजन सभी का है, one team one goal success. और हम लोग सक्सेस के लिए काम करेंगे डेफिनेटली। और आज के इस यूट्यूब के माध्यम से आज हम डिस्कस करेंगे eight steps success in Atomy. अगर आप Atomy में ज्वाइन हो या फिर Atomy में अभी तक आपने ज्वाइनिंग नहीं की है, तो यहाँ पे आप ज्वाइन होकर के सक्सेस कैसे ले सकते हो, और उसके लिए जो बेसिक पिलर्स हैं Atomy में सक्सेस होने के आठ पॉइंट है, ठीक है, आठ स्टेप्स है। तो उन स्टेप्स के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे आपसे। और आशा करता हूँ कि इस वीडियो को आप अपनी पूरी की पूरी Atomy टीम के साथ शेयर ज़रूर कीजिए, ताकि जो नए लोग ज्वाइन होते हैं Atomy में मेंबर बनते हैं, उनको यहाँ पे ज्वाइन होने के बाद करना क्या है। सबसे बड़ी चीज़ तो ये नहीं पता लगती लोगों को कि करना क्या है, क्योंकि जब तक एक स्ट्रॉन्ग एजुकेशन सिस्टम वाले टीम के साथ आप नहीं जुड़ते हो, एक आ, किसी भी बिजनेस में दोस्तों सबसे पहले है लीडर, ठीक है, लीडर बिकता है, प्रोडक्ट बाद में बिकता है। तो जो सक्सेस का जो लेवल है डिपेंड करता है कि आप किस टीम के साथ जुड़े हो, आपके लीडर्स का क्या प्रोफाइल है। और जैसा कि Atomy में हमारा प्रोफाइल, मेरा प्रोफाइल फर्स्ट थ्री डेज़ में मैंने डायमंड मास्टर क्वालिफाई किया है और हमारी टीम के अंदर चार सेल्स मास्टर बने हैं पूरी टीम की सपोर्ट से, और काफ़ी लोग सेल्स मास्टर हमारी टीम के अंदर बन चुके हैं और बहुत बड़ी बड़ी सक्सेस स्टोरी अभी आने वाली है। तो डिपेंड करता है कि आपका लीडर क्या है, किस प्रोफाइल का है। Atomy की बात कर रहा हूँ मैं, दूसरी कंपनी की बात नहीं कर रहा हूँ। ओके, तो दूसरी चीज़ ये है कि जो लीडर एक बार सक्सेस हो जाते हैं डेफिनेटली वो सेम पाथ सिस्टम को फॉलो करके सभी लोग फॉलो करते हैं, तो उनकी सक्सेस भी यहाँ पे श्योर होती है। अगर हम लोग सिस्टम को फॉलो करेंगे, एजुकेशन सिस्टम को, तो डेफिनेटली सक्सेस से कोई नहीं रोक सकता। और इंडिया के अंदर Team Warrior Atomy में बहुत ही बेहतरीन काम कर रहे हैं हम, डेफिनेटली नाम ही काफ़ी है और हमारे लीडर्स का नाम ही काफ़ी है। और इतने ग्रेट लीडर्स के साथ काम कर रहा हूँ, टॉप मेंटर्स के साथ काम कर रहा हूँ और मेरे को प्राउड है अपने टीम के सभी लीडर्स के ऊपर। और जितने भी लोग हमारी टीम से सेल्स मास्टर बने सभी पे प्राउड है, पूरी की पूरी टीम पे डेफिनेट लोग। और अभी तक अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, हम लोग मिलकर काम करेंगे और बहुत बड़ा काम करेंगे दोस्तों ग्लोबली, ठीक है। तो आज का जो वीडियो है, अगर आप Atomy में नए हो, अगर आपने ज्वाइन कर लिया है तो आगे आपको क्या करना है ताकि आपका और आपकी पूरी टीम की सक्सेस स्टोरी यहाँ पे क्रिएट हो सके, उसके लिए ये वीडियो बनाया है मैंने, ठीक है। तो कहा जाता है कि कोई भी जो बड़ा टारगेट है, बड़ा गोल है, वो तभी अचीव होता है जब हम लोग उसके लिए जी जान से मेहनत करते हैं, ठीक है। और जो हमारा रिजल्ट्स है, आजकल सभी लोग रिजल्ट्स को देखते हैं, अचीवमेंट्स को देखते हैं, सक्सेस स्टोरी को देखते हैं, लेकिन सर उसके पीछे क्या काम करना होता है, कितनी मेहनत की होती है। हम लोग तीन साल से काम कर रहे हैं, तभी मैंने मेरी पूरी टीम के साथ मिलकर क्वालिफाई किया। तीन दिन में डायमंड बने हैं, first day sales master qualify किया है, नेक्स्ट थ्री डेज़ के अंदर चार सेल्स मास्टर मेरी टीम से हमने बनाए हैं, पूरी की पूरी टीम ने, फिर डायमंड क्वालिफाई किया है। उसके बाद काफ़ी लोग सेल्स मास्टर बन चुके हैं और अभी काफ़ी सक्सेस स्टोरी आने वाली है, आप लोग देखोगे। लेकिन ये सारी चीज़ें सर एक दिन में नहीं होती हैं, उसके लिए हमारी पूरी की पूरी Team Warrior ने मेहनत की है, हमारे एजुकेशन सिस्टम ने मेहनत की, हमारे जो एक्सपीरियंस लीडर्स हैं, ग्रेट लीडर्स हैं, सभी ने मेहनत की है डेफिनेटली। तो यहाँ पे मैं ये कहना चाहता हूँ कि आज के दौर में, आज के युग में आपकी सक्सेस को सब लोग देखते हैं, आपके रिजल्ट्स को सब लोग देखते हैं, आपकी अचीवमेंट्स को सब लोग देखते हैं, लेकिन वो सारे की सारी स्टोरी आपने क्रिएट कैसे की, किस तरीके से की, वो कोई नहीं देखता सर। उसके पीछे जो मेहनत होती है ना, वो कोई नहीं देखता, उसको कोई नहीं जान पाता। लेकिन वो मेहनत कैसे करनी है, क्यों करनी है, कब करनी है, स्मार्टली काम करना, काम तो सभी कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे जो लोग स्मार्टली काम करेंगे वो जल्दी सक्सेस होने वाले हैं डेफिनेटली, ठीक है। और स्मार्टली हम काम कर रहे हैं, उसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन आपका रिजल्ट, आपका Atomy में विजन क्या है, आपकी सक्सेस स्टोरी कैसे क्रिएट होगी, आप यहाँ पे अचीवमेंट्स कैसे प्राप्त करोगे, उसके लिए एक लाइन है सेंटर में लिखा है, success is the sum of small efforts repeated day in and day out. दोस्तों सक्सेस सिर्फ क्या है, छोटे छोटे एफर्ट लगाइए आप। एक दिन में कोई इम्पीरियल मास्टर नहीं बनने वाला फ्रैंकली। यहाँ पे सबसे पहले आपको सेल्स मास्टर बनना होगा, और सेल्स मास्टर कैसे बनाया जाए उससे पहले आपको सर एक कंज्यूमर्स का नेटवर्क डेवलप करना पड़ेगा, कंज्यूमर्स का। और Atomy आईडी लगाने का या ज्वाइनिंग करवाने का काम नहीं है दोस्तों, यहाँ पे कंज्यूमर्स का नेटवर्क डेवलप करने का काम है। कंज्यूमर्स का नेटवर्क आपको दोनों साइड बनाना है, तब यहाँ पे आपकी सक्सेस स्टोरी क्रिएट होगी। और सक्सेस तब स्टार्ट होती है जब आप छोटे छोटे गोल्स एक एक दिन का गोल अचीवमेंट्स करते हो, जैसे एक दिन पे आपने एक कंज्यूमर बनाया, एक दिन में दो कंज्यूमर बनाए, काफ़ी है, मोर देन एनफ, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे छोटे छोटे टारगेट्स आप अचीवमेंट्स कीजिए, वीकली टारगेट फोकस कीजिए, मंथली टारगेट बनाइए, क्वार्टरली टारगेट बनाइए, तब जाकर के आप यहाँ पे सक्सेस की जो फर्स्ट स्टोरी है सेल्स मास्टर बन पाओगे। और सेल्स मास्टर बनने से पहले आपको सर कौन कौन से काम करने पड़ेंगे वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे इस वीडियो के माध्यम से। जो हमारे आठ सक्सेस के स्टेप है Atomy के अंदर ग्लोबली बोला जाता है कि आप किसी भी कंपनी के अंदर एनरोल होते हो तो ये जो आठ स्टेप्स है ना सर सेम है, Atomy में सारे स्टेप सेम है, लेकिन यहाँ पे आपको आपका जो पास्ट का जो एक्सपीरियंस है, आपके जो ज्ञान की बक्कट है, आपके दिमाग में जितना ज्ञान है सर उसको खाली करना पड़ेगा यहाँ पे अगर आपको Atomy में सक्सेस लेनी है तो। ओके, और Atomy में सक्सेस लेने के लिए आपको एटोमियंस बनना पड़ेगा और एटोमियंस बनने के लिए आपको Atomy के रूल एंड रेगुलेशंस फॉलो करने होंगे। आपका पास्ट का प्रोफाइल कोई नहीं देखेगा यहाँ पे, Atomy में आप क्या हो, Atomy में आपका प्रोफाइल क्या है, वो ही स्टोरी आपके आगे चलने वाली है और वही चीज़ें आपकी टीम में डुप्लीकेट होने वाली है और उसी चीज़ों से आप अपनी टीम में सक्सेस स्टोरी क्रिएट कर सकते हो। ओके, तो जो ये आठ स्टेप्स हैं वो हमें फॉलो करने हैं और आपके ज्ञान की जो बकेट है, बाल्टी है, उसको सर खाली करते रहिए और भरते रहिए और फिर डुप्लीकेट करते रहिए अपनी टीम के अंदर। तो ज्ञान लेते रहिए और डुप्लीकेट करते रहिए, गिव एंड टेक का है फार्मूला यहाँ पे। जितना जल्दी आप अपनी चीज़ों को डुप्लीकेट करेंगे अपनी टीम के अंदर, उतनी ज़्यादा सक्सेस स्टोरी आपकी टीम के अंदर क्रिएट होने वाली है। ओके, तो जो फर्स्ट स्टेप है दोस्तों, first step of success in Atomy, dream building. तो सर ड्रीम का मतलब ये है कि जो सपने हम ले सकते हैं वो लीजिए, डेफिनेटली सबका हक है और कोई डाउट नहीं उसमें। लेकिन जो सपने आप रात में लेते हो और अगले दिन फिर हम भूल जाते हैं हमें करना क्या, रात को हम बड़े बड़े सपने लेंगे लेकिन अगले दिन अगर काम नहीं किया तो वो सपने साकार नहीं होंगे। यहाँ पे ड्रीम बिल्डिंग, आपको सपने लेने हैं, बिल्कुल लेने हैं, अपनी लाइफ को चेंज करने के सपने लेने हैं यहाँ पे आपको। आप अपने ड्रीम्स को लिखिए सर, जब तक आप अपनी डायरी के अंदर लिखेंगे नहीं अपने सपनों को और अपनी इच्छाओं को, तब तक यहाँ पे सक्सेस नहीं मिलना। और जो आदमी सोच सकता है, सपने ले सकता है सर, वो उसको पूरे भी कर सकता है। तो ड्रीम्स लेना बहुत ज़रूरी है और जो लोग ड्रीम्स लेंगे वो लिखेंगे अपनी इच्छाओं को, वो पूरा भी करेंगे। और जिस दिन आप लिखना शुरू कर देते हो वहाँ से आपने सपने, आपके जो सपने वो पूरे स्टार्ट होना शुरू हो जाते हैं, ठीक है, उनकी दिशा में काम करना स्टार्ट हो जाता है। ओके, सेकंड पॉइंट है you are in the director. ये एक मूवी है और लाइफ सभी की एक मूवी की तरह होती है। इस मूवी के अंदर आप खुद ही डायरेक्टर हो, खुद ही मेन करेक्टर और खुद ही आर्किटेक्ट हो। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप Atomy में आए हो तो यहाँ पे आपको डायरेक्टर भी खुद ही बनना है, करेक्टर भी, मेन करेक्टर का रोल भी पहले खुद ही करना है, लीड भी करना है अपनी टीम को, आर्किटेक्ट भी करना है, अपनी टीम की स्ट्रक्चर भी आपको ही बनानी है दोस्तों, ठीक है।
मेन लीडर का रोल आपको प्ले करना है यहाँ पे। मेन करेक्टर सर आप ही हो, आपके नीचे लेफ्ट एंड राइट में दो साइड जो टीम बनेगी उसकी स्ट्रक्चर आप ही डिजाइन करोगे, कोई आर्किटेक्ट आकर के डिजाइन नहीं करेगा सर। बैलेंस करके चलोगे। अगर आपने टीम को बैलेंस नहीं किया तो आप सक्सेस स्टोरी क्रिएट नहीं कर पाओगे, करोगे तो बहुत सालों लग जाएगा सर। Atomy एक बाइनरी प्लान है, तो उसी हिसाब से आपको यहाँ पे टीम का स्ट्रक्चर डेवलप करना है। अगर जब तक आप बैलेंस करके काम नहीं करोगे, झूठे वादे करने वाले लोगों के ऊपर चलोगे कि एक लेग में काम करना है, तो सर ये Atomy एक बाइनरी बिजनेस है, दो लेग में आपको अपने लीडर प्लेस करने हैं, नहीं तो यहाँ पे आपकी सक्सेस स्टोरी में सालों लग जाएंगे सर, ठीक है। तो ये फॉलो करना है आपको। Third, create goals to bring closer to your dreams. आप अपने गोल्स बनाइए सर, लाइफ में गोल बनाइए, Atomy के अंदर गोल्स बनाइए, ठीक है। आपने जो भी सपने लिए हैं और उन सपनों को साकार करने के लिए छोटे छोटे गोल तो करने पड़ेंगे सर आपको, और वो छोटे छोटे गोल आप अचीव करते चले जाओ, बड़ा जो सपना है वो बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा। आपको इम्पीरियल मास्टर बनना है तो सेल्स मास्टर बनो, सेल्स मास्टर बन गए तो ऑटो सेल्स मास्टर क्वालिफाई करते रहो यार। ऑटो सेल्स मास्टर का मतलब diamond master, definitely you will go. और शेरोन रोज मास्टर का मतलब ऑटो डायमंड। अगर आप auto Sharon auto sales master बनते हो तो ऑटो डायमंड का प्लान करो, फिर शेरोन रोज मास्टर जाओ। लाइक that आपको छोटे छोटे गोल अचीव करने हैं बड़े सपने के लिए। आपका बड़ा सपना है इंपीरियल मास्टर, है ना, सभी का इंपीरियल मास्टर बनना है ना सभी को, तो उससे पहले छोटे छोटे टारगेट अचीव करने हैं, फिर गोल्स सेट करने हैं, और वो छोटे छोटे गोल्स आपके कंप्लीट होते चले जाएंगे, तब आप के जो सपने हैं, डिजायर्स है, वो यहाँ पे पूरी हो सकती हैं। फोर्थ है play this out like a movie. जिस तरीके से मूवी में हर करेक्टर अपना एक रोल प्ले अदा करता है, again and again again again, वही आपको करना है यहाँ पे। आपका रोल क्या है Atomy के अंदर, आपका रोल क्या है अपनी टीम के अंदर, आपके भरोसे कितने लीडर्स आए हैं आपकी टीम के अंदर, आपने किस तरीके से उनको एजुकेट किया है, उनको ट्रेनिंग दी है कि नहीं, वो सारी चीज़ें डिपेंड करती है सर आपके ऊपर, ठीक है। पांचों पॉइंट है एवरीथिंग वाज फर्स्ट इमेजिन। और लाइफ में जो भी कुछ होती है ना, नई चीज़ें, वो सबसे पहले इमेजिन की जाती है, महसूस की जाती है, उनको विजुलाइज किया जाता है, देखा जाता है, सपने लिए जाते हैं। और सपने अगर हम ले सकते हैं, विजुलाइज कर सकते हैं, किसी भी चीज़ को इमेजिन कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, तो सर आप उसको पूरा भी कर सकते हो, ठीक है। और ये सारी चीज़ें आप लोग कर सकते हो। तो ये जो पांच पॉइंट है ड्रीम्स बिल्डिंग के ऊपर, इसको फोकस कीजिए और अपने पूरी टीम के अंदर बताइए। सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है सक्सेस का किसी भी कंपनी के अंदर कमिटमेंट। काफ़ी लोग आएंगे Atomy के अंदर जाएंगे, यहाँ पे जो लोग डट के काम करेंगे ना वो लोग यहाँ पे सक्सेस होने वाले हैं, कोई डाउट नहीं है, ओके। और जो लोग सक्सेस होंगे वही यहाँ पे हिस्ट्री क्रिएट करेंगे। तो आपको हिस्ट्री क्रिएट करना है तो कमिटमेंट करना पड़ेगा, ना नुकर और बहानेबाजी अगर यहाँ पे आप कर रहे हो, आपकी टीम कर रही है, तो डेफिनेटली वो लोग कमिटेड हैं। और जो लोग कमिटमेंट करके काम करते हैं डेफिनेटली वो यहाँ पे सक्सेस होने वाले हैं।
ट्राई और कोशिश करने वाले लोग सर हमेशा कोशिश ही करते रह जाते हैं, लेकिन जो कमिटेड होके काम करते हैं वो यहाँ पे सक्सेस होने वाले हैं। यानी कि डट के काम करना है। माइंडसेट क्या है आपका, फोकस क्या है आपका, एटीट्यूड क्या है आपका, ये सारी चीज़ें डिपेंड करती है आपके कमिटमेंट के ऊपर। ओके, फर्स्ट पॉइंट है commitment to change. Commitment to change का मतलब अगर आपको यहाँ पे बड़ी सक्सेस अचीवमेंट्स करनी है तो सबसे पहले आपको अपना माइंडसेट चेंज करना पड़ेगा, अपना जो डोमिनो है वो हैवी करना पड़ेगा। ओके, आपने माइंडसेट का जो डोमिनो है वो आपको बनाना पड़ेगा, अपने आप में चेंज करना पड़ेगा, तभी आप चेंज कर पाओगे किसी और को। सेकंड पॉइंट है be proactive about choice you make. आपको यहाँ पे एक्टिव होता है, एक प्रोएक्टिव होता है। <clears throat> एक्टिव का मतलब बहुत एक्टिव होना है और प्रोएक्टिव का मतलब उससे ज़्यादा एक्टिव होना है। तो यहाँ पे आपको बिल्कुल एक्टिव होकर के काम करना है, प्रोएक्टिव होकर के काम करना है। Proactive about choice you make, जो भी चॉइसेस आप करते हो on the behalf of Atomy, on the behalf of team, वो आपको यहाँ पे एक्टिव होकर के पूरी टीम के अंदर पार्टिसिपेट लेना है। बी पॉजिटिव इन थॉट्स, और आपको यहाँ पे पॉजिटिव सोचना है। अगर आपने नेगेटिव सोच लिया तो वो सारी चीज़ें नेगेटिव डुप्लीकेट होंगी, तो पॉजिटिव सोचना है, पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ काम करना है। Definitely success is yours only. Okay, healthy mental attitude determine success. अगर आपका मेंटली हेल्दी साउंड है, अगर आपका एटीट्यूड पॉजिटिव है तो डेफिनेटली सक्सेस से आपको कोई नहीं रोक सकता यहाँ पे। अगर एटीट्यूड बढ़ा करके रखेंगे यहाँ पे तो ही फ़ायदा है, अगर छोटा एटीट्यूड करके रखेंगे तो सर छोटे छोटे गोल्स अचीव कर पाएंगे। तो यहाँ पे एटीट्यूड पॉजिटिव रखना है और बड़ा एटीट्यूड रखना है, ठीक है, पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ काम करना है, वही आपके सक्सेस डिपेंड करेगा। पांचवा पॉइंट है यहाँ पे be determined to change, give to change. खुद चेंज होना है और अपनी टीम के लोगों का माइंडसेट चेंज करना है, उनका विजन चेंज करना है। आपका खुद का Atomy का विजन क्या है, सेम विजन आपकी टीम का होना चाहिए। Atomy सिस्टम <clears throat> में काम करने के लिए छठा मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सब लोग ध्यान दें इस पे। Does not require money, knowledge and experience. Atomy में काम करने के लिए Atomy में Atomy आपसे पैसा नहीं मांगती सर, ये इन्वेस्टमेंट प्लेटफॉर्म नहीं है। ओके, ये कंज्यूमर बेस्ड प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे नॉलेज, आपकी पास्ट के नॉलेज क्या है ये कोई मायने नहीं रखता यहाँ पे, और आपका पास्ट का क्या एक्सपीरियंस है नेटवर्क Marketing का है या नहीं, ये कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगता यहाँ पे। ओके, तो मनी, नॉलेज और एक्सपीरियंस Atomy नहीं मांगती आपसे बिल्कुल, ठीक है। Atomy का सिस्टम सिर्फ आपसे ये बोलता है कि बी ए कंज्यूमर, सिंपल, आप प्रोडक्ट यूज़ कीजिए और उसका जो एक्सपीरियंस है वो शेयर कीजिए और लोगों को अपना एक्सपीरियंस बताइए Atomy के साथ। सिंपल सिंपल चीज़ें यहाँ पे आपको डुप्लीकेट करनी है। Okay, tell people about your product experience in Atomy. Okay, third जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है लिस्ट। <clears throat> काफ़ी लोग ज्वाइन हो जाते हैं, ज्वाइन होने के बाद उनको ये नहीं पता होता कि करना क्या है। तो सर करना ये है, थर्ड पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्रिएट ए लिस्ट। आप ऐसे लोगों की लिस्ट क्रिएट कीजिए जिनको आप Atomy के बारे में बताना चाहते हो, ठीक है। सौ लोगों की, दो सौ लोगों की लिस्ट पे काम कीजिए, लिस्ट बनाइए, डायरी के अंदर लिखिए और पहले सीखिए Atomy के बारे में। सर पहले सीखना भी आपको, ठीक है, और सारी चीज़ें सही सीखनी है, ए टू जेड जानकारी सही लेनी है आपको, ठीक है, और वो सही चीज़ें सीख करके वो चीज़ें डुप्लीकेट करना है। और उसके बाद आपको लिस्ट बनानी है यहाँ पे जिन लोगों के साथ आप Atomy का बिजनेस शेयर करना चाहते हो।
सेकंड है continue to add member in list, और आपकी जो लिस्ट है उसमें कंटिन्यू मेंबर ऐड करते रहने हैं आपको। ओके थर्ड, कई बार क्या होता है कि लिस्ट ख़त्म हो जाती है लोगों की, किसी की पचास की, किसी की सौ की, किसी की हज़ार पाँच सौ की। उसके बाद क्या करें? तो सर जब आपकी लिस्ट ख़त्म हो जाती है तो उसके बाद एक रूल होता है थ्री मीटर रूल। उस थ्री मीटर रूल को अपनाइए आप। और हम अपने वीडियो में एक दिन स्पेशल सेशन रखेंगे यूट्यूब के माध्यम से कि थ्री मीटर रूल क्या होता है, थ्री फीट रूल क्या होता है। ओके, वहाँ से आप नए लीडर्स कैसे निकाल सकते हैं। ओके, उसके ऊपर भी हम काम करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करेंगे शेयरिंग द विजन. जो fourth step of success in Atomy का है शेयरिंग द विजन. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, sharing the product and company vision. जब आप Atomy के अंदर लिस्ट बनाना स्टार्ट कर चुके हो उसके बाद आपको Atomy का विजन शेयर करना है, और विजन शेयर हम तभी कर पाएंगे जब आपको प्रोडक्ट की और कंपनी की नॉलेज होगी। तो फर्स्ट पॉइंट है इनवाइट योर प्रोस्पेक्ट लिस्ट. आपके जितने भी प्रोस्पेक्ट्स हैं लिस्ट के, उनको इनवाइट कीजिए, उनको कंपनी के बारे में बताइए। सर कंपनी के थ्री पी हमारे पास, कंपनी का प्रोफाइल है, कंपनी का प्रोडक्ट है और कंपनी का Compensation Plan है। ये थ्री पी के बारे में आप जानिए और लोगों को डुप्लीकेट कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। Invite your prospect list to share the product and company vision. तो कहा जाता है कि किसी भी नेटवर्क Marketing में वो लोग सक्सेसफुल होते हैं जो लोग बोलना सीख लेते हैं, और काफ़ी लोग बोलना सीखते नहीं, एजिटेट करते हैं। जो लोग एजिटेट करेंगे वो यहाँ पे बड़ा काम नहीं कर पाएंगे, फ्रैंकली बता रहे हैं हम, ठीक है। तो जितने भी आपके प्रोस्पेक्ट्स हैं उनको मीटिंग में इन्वाइट कीजिए, ठीक है। ऑनलाइन मीटिंग, ऑफलाइन मीटिंग, जो भी आपका प्रारूप है उसमें इन्वाइट कीजिए। सेकंड पॉइंट, ट्राई प्रोडक्ट। यहाँ पे आपको प्रोडक्ट ट्राई करना है, ठीक है। ट्राई का मतलब यूज करना है आपको प्रोडक्ट, ठीक है। और जब तक आप प्रोडक्ट यूज नहीं करेंगे तब तक आपका जो एक्सपीरियंस है वो आप डुप्लीकेट नहीं कर पाएंगे। थर्ड है लिसन टू प्रोडक्ट लेक्चर। और जितने भी प्रोडक्ट के लेक्चर हैं Atomy इंडिया की तरफ से आते हैं और हमारे चैनल पे काफ़ी प्रोडक्ट्स के सेशंस भी जाते हैं, तो आपको जहाँ भी प्रोडक्ट की सही जानकारी मिले उसको आप यूज कीजिए, इनवाइट कीजिए और चीज़ों को शेयर कीजिए। ओके, नेक्स्ट है अटेंड वन डे सेमिनार। जितने भी सेमिनार्स होते हैं Atomy इंडिया के कोरिया से, वन डे सेमिनार्स आपको अटेंड करने हैं, और जब तक आप वन डे सेमिनार्स अटेंड नहीं करोगे तब तक यहाँ पे बड़ा काम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि कंपनी की नॉलेज को जानना हमारा मेन लक्ष्य होता है। और यहाँ पे जो लोग कंपनी का पूरा प्रोफाइल, सारी चीज़ें जान पाएंगे, सेमिनार्स में क्या क्या होता है आपको पता होना चाहिए। Watch video again and again. जितने भी सक्सेसफुल लोगों के वीडियोज़ हैं कोरियन लीडर्स के, जो एम्पायर मास्टर बने हैं पूरे वर्ल्ड में, जो Global Leaders हैं, उनकी स्पीच सुननी है आपको। रोज़ स्पीच सुनेंगे, उसकी स्पीच से कुछ नया सीखेंगे डेफिनेटली, तब यहाँ पे आप एक बड़ा काम कर पाएंगे। आपको एक विजन भी मिलेगा वहाँ से, और किस प्रकार से स्टेज के ऊपर बोलना, ये सारी चीज़ें आपको सीखनी है वहाँ पे, ठीक है। Follow global successful leader speech. तो ये फोर्थ जो पॉइंट है काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, शेयरिंग द विजन. अब फिफ्थ पॉइंट है Atomy का सक्सेस का, शो दी प्लान. अब काफ़ी लोगों को प्लान शो करना नहीं आता है, और वो प्लान शो इसलिए करना नहीं आता क्योंकि उन्होंने कभी ट्राई नहीं किया है और वो डिपेंड है पूरा के पूरा अपलाइन पे। तो यहाँ पे अपलाइन भी काफ़ी बिजी रहते हैं, तो अपलाइन के ऊपर काफ़ी बर्डन है टीम का, यानी कि काफ़ी हेल्प करते हैं और काफ़ी बिजी शेड्यूल होता है। तो ज़रूरी नहीं है कि आपका अपलाइन हर बार आपके साथ खड़ा रहे या उसको टाइम रहे आपके लिए, कभी बिजी होगा मीटिंग्स में लाइक that. तो यहाँ पे आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि आपको Atomy में ज्वाइन होने के बाद Atomy की ए टू जेड जानकारी होनी चाहिए, सीखना है और शो दी प्लान, प्लान को कैसे रिप्रेजेंट करना है नए प्रोस्पेक्ट को, ये सीखना है आपको अपलाइन के साथ मिलके। तो फर्स्ट पॉइंट है share the product and company vision. Company information आपको पता करना है, प्रोडक्ट जो है इंक्रीज होते रहते हैं कंपनी के, कब कौन सा प्रोडक्ट आया है और उसको यूज़ कैसे करना है वो सीखना है। लो एक्सपेंसेस, आपको अपना जो एक्सपेंस है वो लो करना है यहाँ पे, ठीक है। Absolute quality, absolute price, absolute quantity के बारे में बताना है, प्रोडक्ट का एब्सोल्यूट प्राइस, एब्सोल्यूट क्वांटिटी, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। Product masstige, mass plus prestige, यानी कि prestige product created for mass, यानी कि Atomy का स्ट्रेटजी है मास्टीज। मास्टीज का मतलब यह कहते हैं कंपनी मास में प्रोडक्शन करवाती है, प्रेस्टीज क्वालिटी के प्रोडक्ट, बहुत ही उत्तम गुणवत्ता किस्म के प्रोडक्ट्स आपको मिल रहे हैं यूज़ करने के लिए जीएस जीएस स्ट्रेटजी के through, global sourcing, global sales के थ्रू। और कंपनी इंडिया के अंदर make in India for world के प्रोजेक्ट से काम कर रही है। तो यहाँ पे आने वाले टाइम में इंडिया के सौ से ज़्यादा प्रोडक्ट्स इंटरनेशनली जाने वाले हैं अगले दस साल के अंदर, ठीक है। तो बहुत बड़ी बात है हमारे लिए और आपके लिए। तो ये चीज़ें आपको बतानी है। और Compensation Plan के अंदर यूएलएम क्या है और ग्लोबल वन सर्वर क्या है। Atomy काम करती है सिंगल सर्वर, ओके। सारे के सारा जो पीवी कैलकुलेशन होता है वो साउथ कोरिया में सर्वर पे होता है और यहाँ पे अनलिमिटेड लेवल्स तक आप रिक्रूटमेंट कर सकते हैं लोगों को, अनलिमिटेड लेवल्स तक मतलब कि यूएलएम प्लान है। और यूएलएम प्लान का मतलब ये होता है कि बाइनरी मॉड्यूल में लेफ्ट एंड राइट में अनलिमिटेड लेवल तक आप रिक्रूटमेंट कर सकते हो, जनरल कमीशन उठा सकते हो। छठा पॉइंट है फॉलो अप। तो जब तक आप अपनी टीम के जितने भी लीडर्स आपने ज्वाइन करवाए हैं उनकी एक्टिविटी टीम में क्या है क्या नहीं, किसको क्या रिक्वायरमेंट्स है, किसको एजुकेशन की रिक्वायरमेंट है, किसको ऑनलाइन मीटिंग चाहिए, किसको ऑफलाइन मीटिंग चाहिए, किसको को लीडर्स की मीटिंग चाहिए, किसको प्रोडक्ट ट्रेनिंग चाहिए, किसको प्लान चाहिए, किसको पीपीटी चाहिए, किसको वॉलपेपर चाहिए, किसको प्रमोशन चाहिए, किसको नॉलेज चाहिए, किसको Atomy point of view knowledge देनी है और किसको सबसे अलग leadership point of view knowledge देनी है। लीडर क्या होता है, उसमें क्या क्या क्वालिटी होते हैं और लीडर आदमी का जो सोच है, सबसे पहले उनके दिमाग में क्या चल रहा है, उसका माइंडसेट क्या है। तो काम करने से पहले लीडर्स का माइंडसेट सेट करना बहुत ज़रूरी होता है। एक बार आपने अपने लीडर्स का माइंडसेट कर दिया, वो तभी होता है जब आप उनसे मिलोगे, ट्रेनिंग दोगे। तो आपको पता होना चाहिए कि आपकी टीम के अंदर क्या एक्टिविटी हो रही है और आपकी टीम के अंदर क्या रिक्वायरमेंट है, उस हिसाब से आपको फॉलोअप करना पूरी टीम के लीडर्स को, ठीक है। Check up following, do not just sell once again. ये Atomy सिर्फ एक बार प्रोडक्ट बताना और बेचना और भूल जाओ, ऐसा नहीं है। प्रोडक्ट बेचने का काम नहीं है और भूल जाने का काम नहीं है। Second, do not just tell once and assume. एक बार आपने किसी लीडर को बता दिया और फिर उसको छोड़ दिया, ऐसा नहीं है, आपको फॉलोअप करना उसको। थर्ड है, do not just think that they are know they know. आपको ये नहीं सोचना है कि नया रमेश जी मेरे साथ आए और मैंने एक बार इनको बता दिया और इनको सब कुछ पता है, ऐसा कुछ नहीं होता सर। तो टीम में एक एक एक्टिविटी आपको बतानी पूरी की पूरी टीम को, ओके। सेल करने का काम नहीं है, किसी को एक बार बता के छोड़ने का काम नहीं है, और आपको ये नहीं सोचना है कि इसको सब कुछ आता है। तो ये जो तीनों एक्टिविटी है आपको चेकअप करनी है अपनी टीम के अंदर पूरी, ठीक है। तभी ये जो छठा नंबर का स्टेप है फॉलोइंग अप, ये पूरा हो पाएगा। और आपको अपनी पूरी टीम के लीडर्स को फॉलो करना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेप है फॉलो अप। सेवन्थ स्टेप है कंसल्ट एंड कम्युनिकेट। आपको टीम के अंदर सारे की सारी चीज़ें कंसल्ट करनी है, आपकी टीम के लीडर्स में क्या क्या चल रहा है, उनके दिमाग में क्या चल रहा है, काम हो रहा है या नहीं हो रहा है, और उनकी मेंटलिटी क्या है टीम के लीडर्स की। आ, उसमें काफ़ी क्वेश्चंस होते हैं जब आप अपनी टीम के किसी नए लीडर से बात करोगे, जब अगर उसको पूरी Atomy की जानकारी नहीं है, सही तरीके से आपने उसको ट्रेंड नहीं किया है, तो उसके दिमाग में ये क्वेश्चन होंगे, छः सात क्वेश्चन है, ये कॉमन है सभी के लिए, सभी के लिए कॉमन होते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है I don't know how many people, मुझे नहीं, मैं कि, मैं किसी को नहीं जानता, मैं Atomy का प्लान किसको दिखाऊं। फर्स्ट क्वेश्चन कॉमन है कि मैं किसी को जानता नहीं, मैं Atomy का जो प्लान है वो किसको बताऊँ। सेकंड क्वेश्चन है मैंने लोग तो बहुत ज़्यादा रजिस्ट्रेशन करवा लिए हैं लेकिन मेरे पास तो कोई पैसा नहीं आया। तो दोस्तों मैं ये बताना चाहता हूँ कि Atomy आईडी लगाने का काम और ज्वाइनिंग करवाने का काम नहीं है। Atomy एक कंज्यूमर्स बनाने का काम है, प्रोडक्ट यूज करवाने का काम है और उसका कंज्यूमर्स का नेटवर्क डेवलप करने का काम है, ना कि आईडी लगाने का काम है, ठीक है। तो ये समझाइए ये बात अपने लीडर्स को। थर्ड पॉइंट है I am having trouble registering people, मैं लोगों को ज्वाइन करवा ही नहीं पाता हूँ, मेरे से तो क्लोज हो ही नहीं पाते हैं। तो ये कॉमन पॉइंट था। अगर आपसे लोग क्लोज क्यों नहीं होते हैं, आपके अपलाइन से क्लोज क्यों होते हैं, तो डेफिनेटली आपने अभी तक Atomy के ऊपर फोकस नहीं किया है, अभी तक आपने Atomy पे एफर्ट नहीं लगाया, कितना एफर्ट लगाया अभी तक आपने, ये आपको पता ही है। तो पहले खुद सीखो फिर सिखाओ, ये चीज़ें हैं। फोर्थ है I have many registered people but it's sting stringent. तो ये नहीं है कि मेरे पास लाखों की टीम है और कोई काम का ही नहीं है, ऐसा नहीं होता। वो जो टीम है उसको आपने ट्रेनिंग नहीं दी है और सिर्फ आपने आईडी लगा करके छोड़ दिया। दिमाग में ये वहम है कि हज़ारों लाखों लोगों की मैं टीम बना लूँगा और यहाँ पे करोड़ करोड़पति बन जाऊँगा, ऐसा नहीं है। यहाँ पे जो कंज्यूमर्स हैं एक्टिव है वो ही यहाँ पे एक्टिव मेंबर्स रहेंगे और वो ही यहाँ पे एक सोर्स ऑफ इनकम कर सकते हैं जो एक्टिव यूजर्स हैं। No need to make this same mistake. तो ये सारी चीज़ें मिस्टेक है, आपको बार बार नहीं करना है। If you don't ask assume you don't know. अगर आप किसी से पूछोगे नहीं Atomy के बारे में तो डेफिनेटली आप कुछ भी नहीं जान पाओगे। तो आपका कोशिश है आप अपनी टीम के अंदर पूछिए कि क्या एक्टिविटी हो रही है, किसको नॉलेज की ज़रूरत है, किसको नहीं है। ये सारी चीज़ें आपको पूछनी है टीम के अंदर, टीम के लीडर्स को कंसल्ट करना है, कम्युनिकेट करना है। ये चीज़ें तभी हो पाएंगी जब हम टीम के अंदर एक रिलेशनशिप रखेंगे, कम्युनिकेशन रखेंगे, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है relationship and communication in team. और जितने भी जो टीम के लीडर्स हैं उनके साथ आपको कम्युनिकेट करके रखना है। और जब तक आप कम्युनिकेट नहीं करोगे तो ये जो पाँच छः पॉइंट हैं ये आपको पता नहीं चलेगा कि किस लीडर के दिमाग में क्या चल रहा है, उसकी टीम के अंदर क्या चल रहा है। ये तभी पता चलेगा जब आप बात करोगे। आईडी लगा करके छोड़ने का काम नहीं है, उन लोगों को फॉलोअप करो कंटिन्यूसली, सिस्टम के अंदर ढाल के रखो उनको, एजुकेशन सिस्टम के अंदर। Okay, last most important point है, आठवां पॉइंट है सर, लास्ट पॉइंट है duplicate and repeat, teach and replicate. सबसे पहले तो खुद सीखना है, अपने जो ज्ञान की बकेट है पास्ट की कंपनियों की वो सर खाली कर दीजिए। Atomy में आप आए हो तो दोबारा से इस बकेट को फिलअप कीजिए, Atomy का जो रूपी ज्ञान है वो उसको ग्रहण कीजिए, सीखिए और सिखाइए, टीच एंड रेप्लिकेट, और फिर अपनी टीम के अंदर डुप्लीकेट कीजिए और उसको कम्युनिकेट कीजिए, डुप्लीकेट कीजिए। सेकंड पॉइंट है go through step one to seven, help your partner. बस <clears throat> आपको एक से जो सात के जो स्टेप्स हैं वो आपको फॉलोअप करने हैं और अपने जितने भी एटोमियंस पार्टनर हैं उनको हेल्प करना है। और a tree can only be as good as the seed it came from. वृक्ष तभी बनता है जब आप एक पौधे का जो बीज है वो डालते हो और उस बीज को अंकुरित होने में टाइम लगता है, पौधा बनता है, फिर प्लांट बनता है, फिर वृक्ष बनता है। लाइक दैट काफ़ी स्टेज होती है उसकी। तो एक ही दिन में बीज से पेड़ नहीं बनता। तो सेम वे में एक साल में बच्चा चलना सीखता है, तो चलते चलते लेटेगा, क्रोलिंग करेगा, रोलिंग, गुडलियाँ चलेगा, उसके बाद ही वो चलना सीखता है। तो सेम वे में हमें Atomy में आप आए हो तो सर यहाँ पे टाइम लगेगा डेफिनेटली। अगर आपने एक से दो साल यहाँ पे टीम के ऊपर फोकस किया, एक अच्छा काम किया, अच्छी टीम डुप्लीकेट की, तो यहाँ पे आपकी सक्सेस को कोई नहीं रोक सकता। और ये काफ़ी लोग सक्सेसफुल हो चुके हैं इंटरनेशनली और इंडिया के अंदर सक्सेस स्टोरी स्टार्ट हो चुकी है। और डेफिनेटली <clears throat> ये जो आठ स्टेप्स हैं ये सभी को सीखने हैं। और आप अपनी टीम के अंदर अगर आप Atomy में नए हो तो अभी तक आपको ये स्टेप्स के बारे में मालूम नहीं है तो आप अपनी टीम के अंदर बताइए। ये आठ स्टेप्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है किसी भी नेटवर्क Marketing कंपनी में। और Atomy पॉइंट ऑफ व्यू हमने इसमें डिस्कस किया है। और अगर अभी तक आपने Atomy में ज्वाइन नहीं किया तो डेफिनेटली आप Atomy Team Warrior के साथ ज्वाइन कर सकते हो और आपको और आपकी पूरी टीम को टीम वॉरियर एजुकेशन सिस्टम का पूरा सपोर्ट मिलेगा ग्लोबली। और इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए लास्ट तक थैंक यू वेरी मच सभी को। Thank you very much and again thank you.